हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप समों का एविशी अकेडमी पर तो फ्रेंड्स अगर आप बिहार के BPSC TRE, बिहार SSC, बिहार दरोगा और बिहार पुलिस की तयारी कर रहे हैं तो आज का यह क्लास आपके लिए Most VVI क्लास है आप में से जो भी लोग नए हो ध्यान देते हैं आप लोग 3600 पलस M-Secure वाला यह बुक आया है जो कि किरन पब्लिकेशन के द्वारा कहिए कि लाया गया है आप में से जो भी लोग बुक को पर्चेश करना चाहते हैं आपके आज पास के बुक सॉप पर मिल जाएगा अगर आपको नहीं मिलता है इस क्रीन पर आपको नंबर सो कर रहे हैं आप लोग इस नंबर पर मैसेज कर दीजेगा आप जिस भी जिला से हैं बिहार के आपके आज पास का जो भी बुक सॉप वाला होगा जो यहाँ बुक रखता हो यहने कि डिस्टिब्यूटर हो उससे आप कॉंट्रेक्ट कर सकते हो यहाँ मेरा जिम्मेदारी ना का आपको नंबर वो अबलेवल करवा दिया जाएगा उसका नाम और नंबर मिल जाएगा यहाँ पर आप एक नजर देख लिए इन सारे एकजामों के लिए आज का यह क्लास काफे इंपोर्टेंट है आज के इस क्लास में मत्यकालिन भारत की इतिहास को देखेंगे जिसमें कि आपको टोटल 143 प्रस्ण देखना है मास्टर वीडियो के रूप में आज का यह क्लास है सारे प्रस्णों को आप देख लिजिए इससे पहले इसका और भी क्लास दिया जा चुका है आप लोग क्या करेंगे प्ले लिस्टा करके चेक कर लेंगे क्लास के बारे में कुछ कहना हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं आसा करते हैं क्लास आपको जरूर पसंद आ रहा हो अगर क्लास सच में पसंद आ रहा हो जो कि मेरा आसा है कि आपको पसंद आ रहा है आप वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दिजिएगा ताकि पता चले कि हाँ आप में से कितनों लोगों को ये क्लास अच्छा लग रहा है आईए सबसे पहला सवाल देखते हैं अकबर के शाषन काल में विद्वानों के एक समुह ने महा भारत का संस्कृत से फार्सी भाषा में अनुवाद किया इस फार्सी संस्करन को क्या कहते हैं यहाँ पर आपको नंबर शकेंड बताना होता है क्या कहते हैं रजनामा कहते हैं और साथ ही साथ आप यहाँ भी देखते चलिएगा सारे प्रस्ण आपके बिहार के एक्जाम में पूछे गए हैं आप बिहार SSC में देख रहे हो, कुछ दिर के बाद आप बिहार दरोगा का देखोगे, फिर बिहार पुलीस का देखोगे, और अंत में आपको बिहार सिक्षक भरती 2.0 हुआ है, नहीं, सिक्षक भरती 1 हुआ है, उसका आप देखोगे, और 2.0 भी जल्द ही जब एक जाम हो जाएगा, तो इसमें include करके आपके सामने वह भी लाद दिया जाएगा, आप लोग खुद से यहां पर ध्यान देते चलिएगा, हर एक प्रशन काफी important है, और सबसे important जो अभी आपको कहा गया, प्रशन यहीं सब रहते हैं, और इसको उठा करके क्या किया जाता है, question paper में set क कर दिया जाता है, ऐसा नहीं है कि यहां पर नाम कुछ और change कर दिया जाएगा, ठीक है, तो अलिया की दरगा है, तो अलिया की दरगा ही रहेगा, ऐसा थो ना, कि कुछ और नाम दे दिया जाएगा, यहां पर तो यह ध्यान रखिगा, question यहीं रहते हैं, इस पर पकर बना ल होगा कहा पर है दिल्ली में है ठीक है 1236 इस्वी में ये रहे थे 1325 तक इनका मतलत पर है कि जीवन चला था ठीक है और ये ना चिस्ति घराने के संत थे अगर यहां पूछ लेगा कितने नंबर के संत दे तो चौथे नंबर किते बस इतना आपको ध्यान रखना है नंबर होया है लेकिन जो कनक विंदावन है ना यह नहीं है यार रख़ेंगा ठीक है या एक उद्ध्यान है जो पार कारिके stadion करतां कि जैसा है या नंबर फूर है तारीके मुबारक शाही का ले खकर नाम है यहया शरहिंडि बता ये निमलिकःत मैंसे किसके शासनकाल में था time दिया जा रहा है सोचिए, number second आपको बताना होगा सय्यत के समय में थे, ठीक है, तारीखें मुबारक मुबारक शाही का लेखक का नाम क्या है, तो या हिया शरहिंदी है, और कहड़ा एक निमलीकित में से किश्के सासनकाल में था तो सयद वंस के शासनकार में था आपको याद रखना है नंबर फाइव है तुगलक वंस का अन्तिम शाशक कौन था तुगलक वंस का कौन था बताईए क्या आपको यह नाम पता है यही था तुगलक वंस का अन्तिम शाशक नसीरुद्दीन महमूद याद रखिएगा आपको यहाँ पर नंबर फूर्टिक करना होगा इनका जो टाइम पिडियाड है तीरह सो चौरानबे से चौरानबे से 1412 isthe toMan dar समय रहा था टीक है इसके बाद 1414 isthe में आपको अगर ध्यान हो नाम खीजर कहां ने कना स्थापना किया था याद है लोदी वंस का किया गया था उसके दुगला यहाँ पर आप समझ गए option नंबर फूर आपको टीक करना है निम्रिखित में से किस नगर में चार मिनार इस्थीत है चार मिनार कहा है हैदराबाद में है नंबर थर्ड सही जवाब है आप में से जो भी लोग सावत में भी देखते होंगे आपको जबूर पता होगा कब बनवाया गया था पन्रोसो इक्यानबे में चार मिनार बनवाया गया था राजा सवाई जैसिंग द्वारा प्रत्थम वैद साला कहां परस्थापित किया गया था नमबर फर्स्ट जैपूर में निम्लिकित में से किस मुगल साशक का मकवरा भारत में कह रहा है एक नहीं है देखे औरंगेप का है हुमायो का है अकवर का है जहांगीर का नहीं है याद रखेगा पाकिस्तान का जो लाहोर प्रांध है न वहीं पर इनका जहांगीर का क्या है मकवरा है मुहम्माद गोरी के किस दास ने बंगाल एवंग बिहार पर विजय प्राप्त किया था उसका नाम है बक्तियार खेल जी नमबर थार्ड सही जवाब है और यह जो नाम है मतलब क्या कहिए सरकार अगर सुने अभी तो सुनेगा नहीं पता है हो सकता है बाद में सुने सबसे पहले ना इस नाम को बदलना चाहिए पता है ना इन्होंने किस चीज को जलाया था और इनके नाम पे बक्तियार पूर है या भी आपको पता होगा साधिये नहीं रहना चाहिए इनके नाम पर या नाम रखा गया इनके द्वारा या आप जानते हूँ अश्ट प्रधान मंत्री परिशद किसके शासनकाल में था ये थे सिवाजी के समय में नंबर फर्ष्ट सही जबाब हो जाहेगा इवन बतूता की भारत यात्रा किस कास किस साशक के काल में हुआ था ये नहीं जो सभी सवाल देख रहे होती यहाँ पर मुहम्मद बिन तुगला का आपको बताना होगा इसे आप जरूर याद करते चलिएगा कब आया था याद है पंद्रो सो तैटीस में रामानु जाचारी किस से समंदित है नमबर थर्ड विसिष्टा द्वैतवाद से समंदित है रामानु जाचारी ठीक है सल्तनत काल में अधिकांस अमीर एवंग सुल्तान किस वर्ग के थे नमबर फर्स्ट आपको ट्रिक करना होगा किश्वर किते पूछे तुर्क आपको बता देना है फतेहपूर सिक्री को किस ने बनवाया था फतेहपूर सिक्री को बनवाया था नमबर शकेंड अकबर ने बनवाया था बीवी का मकवरा कहां पर है बीबी का मकवरा कहां पर है नंबर फर्स्ट और ये और अंगाबाद में है और बीबी का मकवरा का निर्मान पूछा जाए तो मुगल सासक और अंजेब का दूर सहजादा था नाम था आजम सा उसीने कहिए कि सत्री सतापदी में बना करके ये तयार करवाया था औरंगावार यानि कहां तो महराष्ट्र में याद रखिएगा भारत में सबसे उचा दरवाजा कौन सा है नाम है बुलन दरवाजा नंबर फर्स्ट सही जबाब है कहां परे भाई उत्तर परदेश अगरा आपको यहां पर ध्यान रखना होग कि आगरा के पास फतेह पूर्ष सिक्री है यहीं पर एक प्रवेश द्वार बनाया गया था ठीक है भारत का सबसे उचर जर्वाजा है निम्न मेंसे किस ने टाका अथवा रुपिया से अभेहित चांदे के मुद्रा का प्रवर्तन किया था सेलसा शोरी ने बाजार ने अंतरन प्रणाली किस ने प्रारम किया बताईए किस ने किया नंबर सकेंड हो जाएगा सही जवाब किस ने किया था अलाओ दिन खिलजी ने किया था ठीक है, दक्षिन भारत से उत्तर भारत में, भक्ती आन्दोलन किसने चलाया, दक्षिन से उत्तर में पूछे, नंबर फर्ष्ट बताईएगा, रामा नंधने सही जवाब हो जाएगा, खिसने, रामा नंधने, नम्रिखित में से किसने दीन ए इलाही धर्म को श्विकार किया था नंबर आपको यहाँ पर थर्ड विर्वल बताना होता है निम्रिकित में से किस ने दीन ए इलाही धर्म को श्विकार किया विर्वल ने किया था बिहार एससी के 2010 में पूछे गए प्रश्ण को अभी आपने देखा और आप में से जो भी लोग वैसे होंगे जिनका की BPSC वाला एकजाम होगा टीचर वाला 2.0 अभी आप देने वाले हैं आप लोग तो इकलास को जितना बार रिपीट करके देखना है अगर आपका हिस्टरी है पौरेटी है एकोनोमिक्स है जोगरफी है जो भी कलास यहाँ पर प्रिले लिस्ट में आपको मिली जो आपका सब जामुद्दिन ओलिया ने ठीक है हजूर होगा यहाँ पर हनूज लिखा हुए ना दिसे आप हजूर कर लिजेगा हजूर मतलब जानते ही आप क्या होता है दिल्ली दूर है सूफी संत थे यह जामुद्दिन ओलिया इन्ही का ये कथन है किसके सासनकाल में शब्ष अधिक म मंगोल आकर्मन हुए थे बताएं सही जबाब हुजाएगा नंबर थर्ड मुहम्मद बीन तुलक के समय में सबसे ज़्यादा क्या हुआ था मंगोलों का आकर्मन हुआ था दिल्ली सल्तनत की दर्वारी भाषा क्या थी नंबर फर्स्ट फार्शी बताईएगा शीखाओं के दर्समें गुरू गुरू गुविन सिंग्जी का जन्म हुआ था फार्ड कहा पर हुआ था भाई पटना में हुआ था जानते ही हैं कब हुआ था पता है बाईस दिसंबर 1666 को हुआ था ठीक है नम्रिखित मैंसे किस्नी भारत पर सबसे पहले आकर्मन किया था किस ने किया था अर्बो ने किया था नंबर सकेंड सही जवाब हो जाएगा वो जो मुहमल बिन कासिम था 711 एश्वी में आया था ध्यान होगा और वैसे भी हिस्ट्री वगर अखिलास आपको खान सरवाला जो नोट सा उसका भी दिया जा चुका है तो उसे भी आप देख लीजेगा अकबर के सासनकाल में राजा ट्रोडर्मल कौन था ओप्सन नमबर आपको थर्ड बताना होगा वित्तिये शलाहकार था तो डर्मल कौन था वित्तिये सलाहकार था याद कर लीजिएगा नमबर 27 है सही कला मुक्रमिक क्रम में नमली कि चार संतों ने जन्म लिया किस ने लिया था सबसे पहले देखिए कबीर का हुआ था जन्म 1398 में फिर आते हैं नानक नानक जी का जन्म हुआ था 1479 में चैतन महा परभू है ना इनका हुआ था 1486 में और तुलसी दास का तो आप जानते ही होंगे 1511 में जन्म हुआ था अगर आपको इसकी इन्सोट लेना है लेकर के रख लिए नमबर 1 सही जवाब हो जाएगा सेर साह अच्छी तरह से अपने प्रसासने कौसल के लिए प्रसिद्ध है विशेस रूप से अपने किस चीज के लिए अपने भूमी राजस्व परणाली के लिए नमबर 2 सही जवाब है बुरंदरवाजा जो कि अकबर द्वारा निर्मित है वहां किसकी विजय का परतीक है नमबर नहीं नहीं यहाँ टिक करना है गुजरात ठीक है गुजरात के जीत के खुशी में उन्होंने बनवाया था ठीक है कब बनवाया था यहाँ पूछा जाए तो 1602 इश्वी में बनवाया गिया था बीबी का मकबरा मकबरा है किसका और अंगेब की पत्नी का अब यह आपने देखा था आपको बताया गया था नमबर सकेंड सही हो जाएगा निमलिखित परदेश या फिर राज में से एक है जो अकवर के शासनकाल के अंतरगत मुगल सामराजी के सिमाओं के बाहर था वह जगा कौन सा है और अप्शन नमबर थर्ड हो जाएगा विजापूर विजापूर कहाँ पर है करनाटक में परता है यह भारत के परसिद मयूर सिंहासन वक को हिनूर हिरे को ले गया था कौन नमबर फर्स्ट नादिर सह आपको टिक करना है नमलिखित में से किस सा सकने जीटी रूट का निर्मान करवाया था यानि कि ग्रांट ट्रंक रूट का निर्मान करवाया था तो उसका नाव है सेर्साह सूरी विजापूर सामराज का हिंदू राजवास नमलिखित में नमलिखित की पराजय से कहले एक समाप्त हो गया किसकी नमबर सकेंड राम राज की हो जाएगा ठीक है विजे नगर समराज मद्दकालिन जक्षिन भारत का एक समराज था हिंदू संस्कीति की इत्यास में विजे नगर राज की बारे में पूछे काफी अच्छा इंपोर्टेंज रहता है और नाम था उनक कि सिल्तान को दी गई थी नमबर फर्स्ट हुदोबुदिन एवक को दिया गया था चौशा का युद्ध हुआ था किनके बीच में हुआ था बताए चौशा का नमबर थाटे सिक्स का आपको थर्ड बताना हुआ हुमायू और सेरसाह की बीच में हुआ था चौशा का पानिपत का पहला युद्ध हुआ था किस वर्स में नहीं पता है जवाब आप ही बताईए कमेंट करके क्या होगा 38 का च्या होगा राई टांसर पानिपत का पहला युद्ध हुआ था कब हुआ था जवाब पता हुद कमेंट जरूर करके बताईएगा आफी में से किसी का कमेंट को पिन कर दिया जाएगा ताके सभी लोग देखेंगे फिर उस कमेंट को सबसे पहले किसने दाउद को पटना और हाजिपूर से ख़देर कर बाहर किया था नंबर फूर अकबर ने किया था ठीक है कौन सा लेवल है इंटर लेवल 2017 का प्रिक्षा में यह पूछा गया प्रश्ण है अकबर के दर्वार में कितने रत्म रहा करते थे आप जानते हैं यह नौर रत्म रहते थे गुरु रानक जी का जर्म हुआ था कहा पर तलबंडी में हुआ था नमबर थर्ड सही जवाब है कब हुआ था 1469 में हुआ था इनका जन्म गुरु गोविन सिंग की सिक्षा कहां हुई और उन्होंने पर्सियन कहां पर सीखी नमबर फूर सही जवाब हो जाएगा अंबाला में हुआ था ठीक है 2017 का PSSC इंटर का सवाल है कुतुब मिनार का निर्मान किसके द्वारा पूरा किया गया था आप्चन नमबर आपको यहाँ पर सकेंड बताना हुआ इल्टु तमिश के द्वारा लालकिला का निर्मान किसके सासनकाल में हुआ था बताइए सही जवाब हो जाएगा नमबर थर्ड सह जहां की हमिदा बानो बेगम किसकी मां थी नमबर सकेंड शम्राठ अक्वर की मां का नाम क्या था हमिदा बानो बेगम तहीक है शेर साह के बचपन का नाम था फरीद बिहार दरोगा का या सवाल है देखा आपने गुरू गोविन सिंग जी के माता का नाम क्या है सही जवाब हो जाएगा नमबर फूर इन में से कोई नहीं क्योंकि ना देखिए गुरू गोविन सिंग सिखाओं के दस में और अंतिम गुरू थे आप जानते हो इनका जन्म अभी आपको बताया गया था 1666 में 22 दिसंबर को हुआ था कहां पटना भिहार में इनके पिता जी का नाम पूछे गुरू तेख बहादूर आप जानते हैं लेकिन माता का नाम अगर आपसे पूछ ले यहाँ पर आपको दिया ही नहीं गया है माता का नाम क्या है आप इससे समझ लेखिए माता जी इनकी गुजर गई तो बतलब गुजरी आपको नाम याद रखना होगा माता जी का नाम था गुजरी शिवा जी को किसने कैयद कर लिया था नमबर थर्ड औरंगजीव नहीं किया था नमबर फुर्टी नाइन है दिली के लाल किले में इस्तित्मोती माहजित को किसने बनवाया था नाम हो जाएगा सही औरंगजीव ने बुलंडर वाजा दिमलिखित में से कहा है बताया गया था आपको नंबर थर्ड फतेहपूर सिकरी में है रजनामा फार्सी का अनुवाद था किसका महा भारत जो है न उसे रजनामा कहा गया जब वो फार्सी में अनुवाद हुआ वह मुगल समराट जिसका दो बार अभिशेख हुआ उसका नाम क्या था उसका नाम था नंबर फूर सही जब आपो जाएगा क्या नाम था मैं उसका नाम था औरंगेव करेक सूफी जाने जाते थे यहाँ पर आपको टिक करना होगा नंबर थर्ड मुसलिम संत के नाम से जाने जाते थे सूफी और अंगेव के मेत्यू पस्चात किस नेता के नेतित में जाट काफी करेक सक्तिसाली हो गया था उसका नाम आपको बताना होगा नंबर थर्ड चूरामन दिखे समझेगा जरासा आपको पता है ना कि 707 इस्वी में और अंगेव के मेत्यू हो गय थी जब मुगल समराज था जब वो कम्योर होने लगा था ना तो अपने राज का विस्तार मतलब करने के लिए चूरामन ने क्या किया था योजना बनाया था ठीक है और 707 इस वी से आप ही समझी एक तरह से कि लराई में मतलब उसका काफी जाथा उन्होंने अपने आपको आज या सुल्तान बताना है कि बताई कि गया सुद्दिन तुगलाग ने किस वर्स तुगलाग वर्स के सामराज की अस्थापना की थी बताई है समय क्या था हुआ देखिए यहाँ पर आपको नमबर 56 में टिक करना होगा थार्ड तेरो सो बीस इस वी यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा डेट अगर आप से पूचेगा आठ सितंबर का डेट आप बता देजिएगा मंगोलो के वनसज मुगल कहा के मूलनिवाशी थे नमबर थार्ड आपको बताना होगा मद एसिया से आये थे ठीक है सवाल देख लिजिए कब पूचा गया था दिल्ली में हुमायू का मकबरा किस माश्मुगल मुगल साशक ने बनवाया था देखे यहाँ पे ना आप्शन नमबर आप ना कुछ ने टेक कर पा होगे क्योंकि दिल्ली में हुमायू का मकबरा की पूच रहा है किस मुगल साशाह ने बनवाया था आपको ये ध्यान रखना होगा नाम था उनका हाजी बेगम ठीक हाजी बेगम कहिए हमिदा बेगम छोड़ देए जब सवाल पूचा गया था तिसका जवाब बतलब कर ये बोनस अंक के रूप में मिला था एक अंक छात्रों को गुरू गोविन सिंग की रचनाहों का शंपादन किस कुस्तक में किया गया है नमबर सकेंड हो जाएगा सही जवाब दसम गरंत में किया गया है चोड़ावी सताबदी में मुरक्को के किस यात्री अवंगे थी हासकार को निया है दिवस्थापक की रूप में दिल्ली तरबार के मुहम्मद बेंतुगलक के द्वारा स्वागत किया गया था नाम था उनका इवन बतू था ओप्शन नमबर सकेंड सही जवाब मुहम्मद गवाण किसके राज में एक परसिद वजीर के साथ साथ कह रहा है कि वकील भी था बताइए यहां पर आपको नमबर थर्टी करना होगा बहमनियों का ठीक है मुहम्मद गवाण अगर पूछे तो बहमनी के राज में एक परसिद वजीर के साथ साथ वकील भी था ठीक है बेहार पुलिस भरती कॉंस्टेबल पर इच्छा 2016 में पूछे गए प्रेशनर को अभी आपने देखा सीर सासूरी का मकवरा कहां परिस्थित है नमबर फर्स्ट सासा राम में है नमबर 63 नम लिकित में से किस सिख गुरू ने गुरू मुख्य लिपिक की सुरुवात की थी गुरू अंगत देवजी ने किया था नमबर फर्स्ट सिखों के दूसरे गुरू थे न ये इन्होंने ही क्या किया था गुरू मुख्य लिपिक की सुरुवात किया था बताएंगे कि निम लिकित में से कौन चंगेज खां का समकालीन आपको बताना होगा नमबर फर्स्ट सुल्तान समसुद्दीन इल्दुतमिष थे खालसा पंथ की अस्थापना किया था किसने नमबर सकेंड हुरु गोविन सिंग जी किये थे खालसा पंथ की अस्थापना ठीक है अच्छा वो जो इश्वी है पूछा जा सकता है कब हुआ था तो सोलस्ट निन्यानवे में हुआ था याद रखिएगा कि भारत भारत में बाजार नियंद्रन करने वाला पहला मुस्लिम सासक का नाम बताइए अलाव दिन खिल जी सही जवाब हो जाएगा मुगल प्रसासन में निम्लिखित को मुहतसीव कहा जाता है most वी वी आई कोर्षन को आप ये समझें इस्टार आप यहाँ पर लगा सकते हूं मुगल प्रसासन में किसको मुहतसीव कहा जाता है काफी जवाब गलत करेंगे और कुछ लोग सही भी करेंगे जैन नई तिकता का प्रभारी अधिकारी आपको बताना हुए नंबर थर्ड सही जवाब पानी पत की पहली लगाई 1526 इस्वी में किन के बीच में हुए थी नंबर सकेन बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में रजिया सुल्तान वे इलतोत में है लेकिन शेड़ साशोरी नहीं है याद रखेगा इन्हीं का बच्पन का नाम फरित था भारत में जन्मे थे ये पठान थे 1540 में हुँ मायू को हडा करके उत्तर भारत में सुरी समराज के स्थापना किये था आपको धियान होगा शेड सासूरी ने पहले बावर के लिए कहिए कि एक्षाइनिक के रूप में भी काम किया था यह भी आप धिहान रखिएगा यह भी पूछा जा सकता है आपसे भिरवल अपने किस गुन के कारण पर से दे थे बुद्धिमानी के वज़ा से नमबर फूर सही जवाब है दिन ए इलाही की अस्थापना किस ने किया बताईए दिन ए इलाही की अस्थापना नमबर साकेंड अकबर ने किया था खिल जी वन्स का संस्थापक कौन था जलाल उद्धिन खिल जी बताईएगा खिल जी वन्स का संस्थापक था बक्सर का युद कब हुआ था बक्सर का युद क मुगल नवाब के बीच में शेर्षा का मकवरा कहां पर है अभी आपने देखा था और लेकिन यह सवाल समझे कब पूछा गया है बिहार प्रारंबिक शिक्षन मुल्यांकर दक्षता 2021 में पूछा गया है शाशाराम सही जवाब है मुगल सामराजी के नीव किस लराई के ही माना जाता है 1526 में यह हुआ था दिल्ली का लाल किला किस ने बनवाया था सही जवाब हो जाएगा नंबर थर्ड साह जहाने बनवाया था सोमनाथ मंदिर को किस मुशलमान आकर्मनकारी ने ध्वंस कर दिया था मामूद गजरवी ने नमबर फूर सही जवाब है सिवाजी के प्रसासन में पेशवा किसे कहा जाता था option number third हो जाएगा मुख्य मंत्री को कहा जाता था किसे क्या कहा जाता था पेश्वा होता था मुख्य परधावन आप इसे कह सकते हो अल बरुनी किसका दरबारी कभी था option number third मामुद गजनवी के साथ भारत आया था अब यह जानते हो ठीक है मोहन जोदरों की खोज आर्टी पेनर्जी साहब ने किया था कब मोहन जोदरों से पूछा जा रहा है कब हुआ था खोज बताईए नंबर 80 है यह सवाल आपके लिए छोड़ा जा रहा है कमेंट करके बताईए दूस सवाल का जबाब तो आप लोग को बताना ही चाहिए ठीक है तोगल तोलक वन्स का इतिहास किस किस कैर्या की गरंथ में संगरहित है आप्शन नंबर फर्स्ट तारी के फिरोज साही सही जवाब होगा और यहाँ ध्यान रखेगा जो भी सवाल आपसे पूछा जाता है न अगले सेट में उससे बता दिया जाता है या मत सोचे अग सवाल छोड़ दिया गया ठीक है आप आगे सेट में देख लेंगे मुहम्मद गोरी के मेत्यों हुए थे का हुए थे 1206 में आपको बताना होगा गोरी के मेत्यों हो गए थे लाहोर से गजनी जाते समय इनका मेत्यों कहिए हत्या कहिए छोड़ा भोग करके कर दिया गया था ठीक है बताएंगे कि इल्टुतमिस दासवन्स का सुल्तान कब बना 1211 में बना था सही जबाब है और कब तक रहा था 36 तक रहा था इसी के बाद आये थी रजिया अलावदीन ने गुजरात पर कहले कव विजय पराप्त किया था 1297 में बताना होगा अलावदीन ने गुजरात के बगहल सासक था नाम था कर्ण देव इन्ही को हरा करके वहाँ पर जीत अपना हासिल किया था पाने पत की पहली लडाई सवाल कब है बिहार सिक्षक पातरता परिक्षा 2012 में पूछा गया 1526 में चैतन महापरभू का जन्म हुआ था कब हुआ था 18 फरवरी 1486 को आपना इसे याद कर लीजिए नहीं इसक्रिंसोट लेकर के सबसे पहले राखिए टाइम दिया जा रहा है फटाक्सी स्क्रिंसोट आप लेहीं लेजिए नेक्स्ट कुर्शन है आराम साहक का साशनकार कब से कब तक माना जाता है 1210 से 11 तक इनक रहा था अकबर ने अपने पिता हुमायू का मकबरा कहां पर बनवाया था दिल्ली में बनवाया था ठीक है शिवाजी को युद्ध कला में निपुन किसने करवाया निपुन किसने करवाया नमबर सकेंड दादा कौंड देव ने करवाया था शिवाजी को युद्ध कला में पारंगत बनाया था किसने दादा कौंड देव याद रखेंगे गुरू गुविन सिंग सीखों के कौन से गुरू थे दस्वे गुरू थे गुरू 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 गुविन सिंग दस्वे गुरू थे और अंग्जेब के मेत्तियों हुई थे कहां पर अहमद नगर सही जबाब हो जाएगा महराष्ट के अहमदनगर में हुआ था आपने देखा था विए कब हुआ था शत्रों साथ में मिलान करिए इतिहासकार और देश देखिए नंबर फर्स्ट अब्दूल रजाग समरकंद का था इबन बतुता मुरको का था मारको पोलो इटली का था पीटर मुंडी इंगलेंड का था यानि कि यहाँ पे आपका सभी सही दिया हुआ है ठीक है तो याद कर लीजिए बस इसे और नंबर फूर को आप चाहें तो ठीक कर सकते हो निमलिखित नवाबों में से किसने सबफद जंग मकबरी का निर्मान किया था तो यहाँ पे आप 93 में बताईएगा नवाब सुजाओ दोला ने किया था सबफद गंज मकबरी का निर्मान दिर्ली का सुल्तान जिसने सीरी का किला बनवाया था क्या नाम है उसका नमबर सकेंड अलाओ दिन खिल जी आपको बताना होगा सेर साह शूरी का मकबरा कहां पर है नमबर सकेंड सासाराम में 2018 के बिहार दरोगा में पूछा गया सवाल है अकबर के 1560 के अभियान के दोरान मेवार का शाशक कौन था राना परताप नमबर थर्ड सही जवाब हो जाएगा मुगल राजकुमारी गुलबदन बेगम ने हुमायू नामा किस के अनुरोद पर लिखा अकबर के नमबर फूर सही जवाब हो जाएगा ठीक है गुलबदन बेगम समराज जो बाबर था उसी की बेटी थी याद रखिएगा कन्नौज की लराई किसके बीच लड़ी गई थी हुमायू और सेर्शाह के बीच में हुआ था कन्नौज की लराई 1540 में 17 माई का वख्या था डेट था निकोलो कॉंटि नामक इटावली यात्री किसके शासनकाल में भारत आया था नमबर फर्स्ट देवराय पर्थम के शमय में इबन बतुता के बारे मने मनिकित में से कौन सा कथन के रेक शत्त्य है देखिए मुरकोगा था हाँ था वहां मुहमद बिन तुगलक के साथ के समय के रेक भारत आया था बिल्कूल आया था रहला उन्होंने लिखा था हाँ लिखा था सभी कथन क्या है शत्त्य है इबन बतुता के बारे में निकित में से किसे मुगल बात्चा द्वारा बुरहान उल्मुल्क की उपाधी परदान की गई थी नमबर फश्ट सारत खान के द्वारा अकबर द्वारा अपनाई गई सुलह एकूल की अवधाना निम्नांकित में से किस पर आधारित थी नमबर सकेंड धार्मिक सहन सेलता पर ये आधारित था सवाल देख रहें कपका हैं बिहार सिक्षक पातर था नाइन टेंथ वाले में आया था भी दोजर बीस में और यहां पर काफी जगण न ले ले इस वज़े से बिहार एसाई नहीं लिखा गया है बिहार पुलिस नहीं लिखा गया है ठीक है यह आपको पता है यही सारे सवाल सारे एकजाम में पूछे जाते हैं तो बस एक-एक के बारे में सबकी बारे में दे दिया है भक्तिया नुलन का प्रारम किया गया था अलवार शंतों की द्वारा चैतन महापरभू किस संपताय से समन्दित है नंबर फर्ष्ट वैश्णव दिल्ली के किस सुल्तान के बारे में कहा गया कि उसने रक्त और लोह के नीती अपनाई बलवन ने अपनाया था सकेन सही जवाब है प्रथम मुगल साशक कौन था नंबर फर्ष्ट बावर बताएगा पहला मुगल साशक था यहनि महत्रपुर्ण हस्त छिल्प उत्पादन और वित्रण के निर्था कस्मीड नंबर फर्ष्ट सही जवाब है बिहार पुलीस दोज़र बीज का सवाल है दिल्ली के किस सुल्तान ने श्वैंको नियामत एक खुडाई कहा था बलबन ने कहा था क्या कहा था श्वैंको नियामत एक खुडाई दिली में लाल किले में मोती मैजित का निर्मान किष्णे करवाया और अंगेब ने नमबर थर्ड सही जवाब है भारत का अंतिम मुगल साशक कौन था बहादूर साह जफर आपको यहाँ पर बदाना होगा शकेंड जो है यह क्या था अंतिम मुगल समरार था जफर के नाम से जानते थे मेत्यू हो जाती है 1885 में जगा पूछेगा तो बर्मा में इतना आप याद रखेगा इनके बारे में शल्तनत काल में दिवान मुगल काल में जिस भूमे का श्वा में तसिदे सुल्तान का होता था उष्य क्या कहते थे सही जवाब हो जाएगा किस सुल्तान के राज दर्बार में रहता था नाम है उनका मनसूर और वो थेचित्रकार दर्वार में रहते थे जहांगीर के भारत पर तैमूर लंग का आकर्मन कब हुआ था तेरोशो अंठानवे में किस साशक को अभिनव भारता चार कहा जाता है महाराना कुम्भा को कहा जाता है अभिनव भारता चार नमबर थर्ड यहां पर आपका सही जवाब हो जाएगा नमबर 116 है कस्मीर का अकबर किसे कहते हैं जैनुल आविदेन को दिल्ली सल्तनत का दर्वारी भाषा बताईए फार्शी शकेंड आपको टिक करना होगा गुरु गोविन सिंग की हत्या हुई थे कब शत्रो सो आठ में चौथ और सर्देश मुखी का सम्मन के सासक से था यहां विश्टार लगाया जा रहा ना कितना इंपोर्टेंट अगर आपको आपने प्रैक्टिस हिट वगड़ लगाया होगा ता आपको पता होगा सिवा जी यहां पर आपको बताना है चौथ और सर्देश मुखी का समन इनी से रहा था दो प्रकार का यह कर था ध्यान रखिएगा गुरु मुखी लेपी का विश्कार किस ने किया था नमबर सकेंड गुरु अंगर ने किया था इमारत और निर्माता बताएए क्या है सही अलाई तरवाजा तो अलाउदिन खिली ने बनवाया था ना ठीक है आगड़े का किला का निर्मान किस ने करवाया था यह किये थे अकबर इतमात दौला का मकबरा जो है यह हुआ था नोर जहां के द्वारा और दिल्ली का लाल किला सा जहां आप जानते हो यहाँ पे 121 में आपना शकेंड को ठीक कर सकते हो इसे सिखाओं के दस्में गुरु गुरु गोविन सिंका जन्म कहां पर हुआ था पटना में बिहार एल्डेसी परिक्षा 2022 में पूछा गया था बताए जहां आरा द्वारा लिखित के रहा सेख मुरुदिन चिस्ति के जीवनी जहां आरा ने लिखा था ठीक है यहाँ पर आपको बताना होगा मुनीस अल अर्वाव आपको यहाँ पर टिक करना होगा ठीक है यही मतलब उसका कहिए शीर्षक रहा था निमलिकित में से कौन सा अकपर के काल का भूमी का वर्गिकरन कह रहा है कि नहीं है पूलज है परवती है बंजर है लेकिन जड़ीबा नहीं है 2022 में जो मेंस वाला एकजाम हुआ था न बिहार दरोगा का उसका यहाँ सवाल है लेवल देख लीजे सवाल का सल्तनत काल के दोरान दिवान ए अर्ज विभाग ओप्शन सकेंड शेयन विभाग हुआ करता था यह भी मेंस का एकजाम का सवाल है यह भी आपका वही मेंस वाला है कृष्ण देव राय ने अपनी माता के नाम पर विजे नगर के समीब किस उपनगर की अस्थापना की है नागल पूरम के नाम से आपको यहाँ पर बताना होगा नमबर फूर सही जवाब है किस मुगल समराट के शासन काल में मुगल तरबार बाहर तस्लीमा और जमिन बोस्ट लागू किये गए थे यहाँ पर ना आपको नमबर फ़र्ड बताना होगा शाह जहां के समय में हुआ था ठीक है अमीर ए सिकार की पदवी पर बलवन को किस ने न्यूक्त किया था रजिया सुल्तान ने किया था विपियसी ओडिटर वाल एक्जाम में पूछा गया था यह सवाल अकबर के राजि के समय बिहार कितने सरकारों में बटा हुआ था बिहार न साथ सरकार में साथ प्रांट में आपको बताना होगा मत्यकालिन बिहार में बुनिहादी प्रसाशनिक इकाई के रूप में परगना को किस ने विक्षित किया था शेर साह सूरी ने किया था नमबर थर्ड यहाँ पर आपको ट्रीक करना है अगर आप से पूछे कि आलम गेर नामा को किसने लिखा है ता आप बता देगा नमबर फर्स्ट मिर्जा मुहम्मद काजिम के द्वारा आलम गेर नामा लिखा गया है किसने खूत और मुकदमों को इस हद तक पतावनत कर दिया कि उनकी इस्त्रियों को मुसल्मानों के घरों में काम करना पड़ा यहाँ पे आपको अलाओ दिन खिल जी बताना होगा सही जवाब दिली के किस सुल्तान ने सिजदा की प्रमपरा को प्रारम किया था उनका नाम है नमबर सकेंड बलवन ने किया था भारत का अन्तिम मुगल साशक कौन था ओप्चन नमबर सकेंड बाहदूर साजफर सकेंड आपको पहले भी बताया गया था कहां कि बाद में कहां कि बंगाल के नवाब बने थे अलवर्दी खां के बाद बंगाल के नवाब बने थे फिरूश शाह तुगलत के दोरान नहरों के बनाने और रख रकाफ के खर्चे किसके द्वारा कहना एक वहन किया जाता था यहाँ पे आपको राज बताना होगा नंबर फर्स्ट सही जवाब ठीक है आइन ए एकबरी किस ने लिखा है अबूल फजल ने लिखा है नंबर सकेंड सही जवाब आपको बताना है विजे नगर का महांतम सासा कौन था 138 का नंबर फूर बताना होगा क्रिशने देव राय बताईएगा ठीक है देखे जी सवाल कब पूछा गया है बताएं कि समरिदी ने शर्यंत्र और विद्रो को जन्म दियाता था दरिद्रता स्वाइत और सांती की गायंटी देती है यहां किसने कहा है बताएं यहां कहा गया है नंबर आपका जयाओदीन बर्जनी हो जाएगा फूर सही जबाब नंबर वन अंडिट फूर्टी यहां पर आपसे पूछा ना कौन सा सुमेलित नहीं है अलाई दर्वाजवत अलाओदीन खिलजी ने बनवाया था जमात काना महजद बलवन ने नहीं बनवाया थाए रजल लेकिन जमात खान महजद कहते हो जामात खान महजद या इसे आप खिलजी महजद कहते हो डिली के सब्षे पुरानी महजीद में मतलब यह है और जो अलावदीन खिल जी है नाम खिल जी बन स्वाला उसका जो पुत्र था नाम था उसका उसका नाम था खिज रखा इन्होंने ही बनवाया था जमात खाना महजीद फ्रिंट्स आप इसे याद कर लिजी ठीक है इनोर नहीं करिएगा हलके में नहीं लिजीएगा अलावदीन खिल जी कुत्म मिनार इल्दूर्मिस और हिसार फिरोज साहत उगलक के द्वारा सही है जमात खान याद रखना है मतलब रखना ही है देखे बिहार जो मदनिसित पुईस भरती हुआ था तोजरत तईस में सवाल पूछा गया है और सवाल का लेवल बहुत ही जाद वाला कहिए जबर्दस्त है विजे नगर सामराज में अमरम शब्द का अर्थ क्या था अमरम का मतलब होता था नंबर सकेंड शैनिकों को दिया जाने वाला अनुदावान को देख रहे हो ना कब अ कब पूछा गया था यहां पर भी देखिए चलिए बताए और अंग्जेब के में इत्तु हुए थी आड़े कितना वारे पीटिट है चलिए वैसे ब्यार मत निशित का ये दरोगा पूछा गया सवाल है तो देना जरूरी है कि मुहम्मद बिन तुगलक लास्ट सवाल है मुहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आये परसित मुस्लिम खोच करता इबन बतुता किस देश के थे कहा के थे या देना मुरक्कु नंबर थर्ड सहीं जबाब हो जाएगा फर्ष्ट सीफ्ट में यानि कि बिहार प्रैमरी अध्यापक परिक्षा हुआ था पूछी में ये सवाल पूछा गया था आपका धीरे धीरे हर एक टॉपिक पर पकर बन रहा है आप धीरे धीरे समझ पारे हो कि एकजाम में सवाल कहों से आया है अगर आप जैसे बिहार SI है समझ लीजेगा था या फिर बिहार पुलीस है या फिर बिहार TRE मतलब सिक्षक भरती वाला है क्या हुआ ना कि इन सारे एक जाम में आपको पता है बिहार SI में 100 सवाल था बिहार पूलीस में 100 था टीरे में 120 सवाल था जिसमें क्यासी सब्जेक्ट से रहा था और 20 से था हैं अगर आप इस पूरा बुक को देखोगे ना किस किस टॉपिक से सवाल आया है वह आपको अच्छे से पता चल जाएगा ठीक है तो पकर आपको यहां पर अच्छे से बन जाएगा आशा करता हूं आपको क्लास पसंद आहीं गया होगा अगर क्लास अच्छा लगा हो पस इस टा करके आप चेक कर लीजेगा मास्टर वीडियो वगड़ा आ रहा है डरना नहीं है क्लास को देखना है अच्छे से कुछ कहना हो अभी ही कमेंट करके आप बता दें